नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबैकस फंड के पोर्टफोलियो के बारे में, जो कि मिस्टर सुनील सिंघानिया जी के द्वारा मैनेज किया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मिस्टर सुनील सिंघानिया सर हैं कौन, इनका अबैकस फंड है ये करता क्या है, और हम जानेंगे इनके जो पोर्टफोलियो के स्टॉक्स हैं, ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं जिसमें हम अपनी एक छोटी सी पोजीशन बना सकते हैं और हो सकता है कुछ स्टॉक्स हमें ऐसे मिल जाए जिसको हम अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं ताकि हम फ्यूचर में उसमें एक बाइंग पोजीशन बना सकें। तो दोस्तों, आज हम इनका एक छोटा सा portfolio analysis करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि मिस्टर सुनील सिंघानिया सर कौन है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक कीजिएगा इस वीडियो को अगर वीडियो पसंद आता है तो। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। अब हम जानते हैं कि ये मिस्टर सुनील सिंघानिया सर हैं कौन। तो दोस्तों, ये जो सर हैं ये एक सीएफए हैं और ये फाउंडर हैं अबैकस Asset Management Company के, जो कि इनके द्वारा फाउंड की गई है। और ये ऐसे पहले इंसान थे दोस्तों जिन्हें सीएफए इंस्टीट्यूट की जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जो कमेटी है उसमें नॉमिनेट किया गया था और अभी ये जो है करंटली चेयर कर रहे हैं उसकी इन्वेस्टमेंट कमेटी को। दोस्तों, जो सीएफए है ये गोल्ड स्टैंडर्ड डिग्री है अगर हम बात करें स्टॉक मार्केट के फंडामेंटल एनालिसिस की, और उसमें जो सुनील सिंघानिया सर हैं उनका बहुत बड़ा नाम है और उन्हीं की कंपनी का नाम है अबैकस Asset Management. तो आज हम देखने वाले हैं इसी के स्टॉक्स को। अगर हम सर का नेटवर्थ ग्राफ देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एज ऑन जनवरी 2021 जो इनकी नेटवर्थ है वो 1040 करोड़ से भी ज़्यादा है और इनकी नेटवर्थ में आप देख सकते हैं कितना अच्छा खासा इंक्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। अब अगर मैं बात करूं सर के पोर्टफोलियो के स्टॉक्स की, तो उसके लिए हम यहाँ पे एक्सेल फाइल पे चलते हैं दोस्तों, जो कि मैंने बनाई है। यहाँ पर ये जो डेटा मैंने लिया है ये ट्रेंडी लाइन डॉट कॉम से लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक्रिसल लिमिटेड में इन्होंने अपनी जो होल्डिंग है वो अभी-अभी ली है और इनकी जो होल्डिंग वैल्यू है दोस्तों वो 33 करोड़ रुपीस के आसपास है और इसका जो अभी करंट प्राइस है वो वन नाइन्टी वन रुपीज़ है। तो दोस्तों, ये एक ऐसा स्टॉक है एक्रिसल लिमिटेड जिसमें आपको डेफिनेटली नज़र रखनी चाहिए। तो इस पर एक छोटा सा वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ, तो उसका वीडियो आप अपने अभी राइट हैंड साइड पे ऊपर की तरफ देख सकते हैं, उसका मैंने लिंक आपको दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको इस स्टॉक का लिंक डाल दूंगा। ये एक ऐसा स्टॉक है दोस्तों जिसमें आपको डेफिनेटली देखना चाहिए कि भाई क्या पोजीशन आप इसमें ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। वही सारी चीज़ें मैंने डिस्कस करी हैं उस वीडियो में, तो आप डेफिनेटली उसको चेकआउट कर सकते हैं। अब जो अगले स्टॉक का नाम है दोस्तों वो एडीएफ फूड्स लिमिटेड है, जिसमें इनकी होल्डिंग 31 करोड़ रुपीज़ है। इसके बाद आता है बलरामपुर चीनी लिमिटेड, जो कि एक शुगर कंपनी है, शुगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी इंडिया की सबसे बड़ी। इसका भी करंट प्राइस है दोस्तों वन सेवेंटी टू रुपीज़ और इसमें थर्टी एट सी आर की इन्होंने होल्डिंग दी है। अगला स्टॉक आता है एच आई एल लिमिटेड, और इसका जो अभी करंट प्राइस चल रहा है दोस्तों वो बाईस सौ इकतीस रुपये है और इसमें इन्होंने तीस करोड़ रुपए की होल्डिंग ली है। और जो अगला स्टॉक है दोस्तों उसका नाम है H S I L limited, इसका करंट प्राइस एक सौ बाईस रुपये है और इसमें इनकी होल्डिंग तेईस रुपये के आसपास है, तेईस करोड़ रुपीस के आसपास है। अब अगर मैं दोस्तों ऐसे स्टॉक देखूं जिसमें इनकी होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों, तो यहाँ पे सद्भव इंजीनियरिंग, सियाराम सिल्क लिमिटेड और exchanging solutions limited, Lux industries, इसमें इनकी होल्डिंग तीस से पचास करोड़ रुपीस के आसपास है। लेकिन जिंदल स्टेनलेस स्टील में इनकी होल्डिंग एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए है दोस्तों, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। और मेरे ख्याल से एक ऐसा स्टॉक है जिसको आप देख सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और अच्छा प्राइस मिलने पर आप इसको ख़रीद भी सकते हैं। अब जो दोस्तों अगला स्टॉक है उसका नाम है आयन एक्सचेंज लिमिटेड। इसमें सर की भले ही होल्डिंग सत्ताईस करोड़ रुपए के आसपास है, लेकिन मेरे ख्याल से एक ऐसा स्टॉक है जो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो आप इस पर भी एक लुकआउट रख सकते हैं, इसको अपनी वॉच लिस्ट में तो एटलीस्ट ऐड कर ही सकते हैं। इसके बाद उग्रो कैपिटल लिमिटेड आता है दोस्तों, Rajshree Polypack limited, the Anup engineering limited, I F L securities, Somany home innovations limited, Route mobile limited. दोस्तों ये जो राउट मोबाइल लिमिटेड है इसमें अगर आप सर की होल्डिंग देखें तो आप देख सकते हैं कि 238 करोड़ रुपीस की होल्डिंग है राउट मोबाइल लिमिटेड में। और अगर हम इनके पोर्टफोलियो को पे एक छोटी सी नज़र डालें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा होल्डिंग जो है वो राउट मोबाइल लिमिटेड में ली गई है। तो दोस्तों ये राउट मोबाइल लिमिटेड एक ऐसा स्टॉक है जिस पे आप अपनी नज़र रख सकते हैं। बाकी सारे स्टॉक्स भी जो इनके पोर्टफोलियो में है वो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन राउट मोबाइल लिमिटेड को मैं एक रेकमेंड करूंगा कि भाई आप एक उस पर तो नज़र ज़रूर रखें। ये एक स्टॉक हो गया दोस्तों जिसको आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और सही प्राइस आने पे बाय कर सकते हैं। एक ये एक्रेसल लिमिटेड जो मैंने आपको बताया दोस्तों, जिसमें होल्डिंग अभी-अभी ली गई है सुनील सर के द्वारा, तो आप एक इसको चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे मास्टेक लिमिटेड को देख सकते हैं दोस्तों, इसमें भी मेरे ख्याल से आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। और इसके अलावा मेरे ख्याल से आपको जिंदल स्टेनलेस स्टील में भी थोड़ा सा अपना एनालिसिस करना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या इसमें फंडामेंटली या टेक्निकली कोई बाइंग बनती है कि नहीं। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा एनालिसिस सुनील सर के पोर्टफोलियो के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को, and thank you for watching this video.